Friends, welcome all of you Quality and Facts. दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ MAHARASHTRA SET का पेपर जो कि 27 दिसंबर 2020 को हुआ है। तो यहाँ पे जो लैंग्वेज रहेगी इस पेपर की वो रहेगी इंग्लिश। अब आप लोग ये मत बोलिएगा कि हिंदी में इसको कीजिए, क्योंकि दूसरी लैंग्वेज आपको हिंदी से भी खतरनाक मिलने वाली है, ये है मराठी लैंग्वेज। तो बेसिकली हम इसको देखेंगे इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर और हिंदी में इसकी एक्सप्लेनेशन को देखेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो मेरा वन लाइनर कोर्स मैंने लॉन्च किया है उसका स्पेशल ऑफर चला है जो कि 31 दिसंबर तक रहेगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाके उस कोर्स को ले सकते हैं। उस कोर्स की विशेषता बताने की मुझे यहाँ पे खास ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है। मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट वो क्यों है, जिन लोगों ने वो प्रोजेक्ट लिया है, जिन लोगों ने वो 50 लेक्चर्स लिए हैं, उन लोगों को पता होगा कि कितने क्वेश्चन ऐसे हैं जो हर पेपर में आ रहे हैं। और MAHARASHTRA SET का आप देखिए तो यहाँ पे 60 से 70% क्वेश्चन मेरे पढ़ाए हुए में से आए हैं, जो कि 50 लेक्चर्स के अंदर कवर हैं। ठीक है, तो आप उसको देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, 73rd and 74th constitutional amendments deal with, तो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन ये जुड़ा था पंचायती राज सिस्टम और अर्बन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के साथ, एमसी जिसे बोलते हैं आप। The following formula in the constitution discusses language issue, तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लैंग्वेज इशू, अ, से रिलेटेड है मुंशी अयंगार फॉर्मूला। और जो ये अयंगार फॉर्मूला था इसने कहा था इंग्लिश को ऑफिशियल लैंग्वेज बना, बनाने की 15 साल के लिए इन्होंने बात की थी। Which of the following is not the feature of rule of law? Rule of law का इसमें से कौन सी विशेषता नहीं है? दोस्तों, सुपरमेसी ऑफ लॉ होता है, इंडिपेंडेंट जुडिशरी भी होनी चाहिए, restriction on the exercise of discretionary power, तो डिस्क्रिशनरी पावर के ऊपर भी रोक लगाई जाती है, लेकिन डिक्टेट, डिक्टोरियल, अ, लीडरशिप वहां पे नहीं होती है। डिक्टेटोरियल जिसे आप तानाशाही लीडरशिप कहते हैं वो कभी भी रूल ऑफ लॉ में नहीं होती है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी। तो हाईलाइटेड आप देख सकते हैं राइट आंसर के लिए। Eighth schedule of the Indian constitution include the list of, तो एट्थ जो शेड्यूल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का वो ऑफिशियल लैंग्वेज के साथ नहीं जुड़ा है, वो जुड़ा है लैंग्वेजेस के साथ, जो कि हमारे संविधान में अंकित की गई है भाषाएं, उसके साथ ये जुड़ा है। तो 22 लैंग्वेज जुड़ी है जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दी गई है। तो ये आठवीं अनुसूची में है। Who presented the objective resolution in the Constitutional Assembly? तो उद्देश्य प्रस्ताव ये लाया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने।
Which of the following is not a directive principle of state policy, यानी डीपीएसपी इनमें से कौन सा नहीं है? इक्विटेबल रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी जो रिसोर्सेज है उनका रीडिस्ट्रीब्यूशन करना। फॉर एग्जांपल अंबानी से पैसा लेके उसको गरीब आदमियों में रीडिस्ट्रीब्यूशन करना, तो इस तरीके की बात नहीं की गई है। यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात की गई है, पंचायती राज सिस्टम की बात की गई है आर्टिकल 40 में, यह है आर्टिकल 44, और अफर्मेटिव एक्शन जिसे कल्याणकारी राज्य कहा जाता है वो भी बात की गई है हमारे डीपीएसपी के अंदर, लेकिन रीडिस्ट्रीब्यूशन की बात नहीं की गई है, इसलिए ए इसका करेक्ट आंसर होगा। Preamble of the Indian constitution is written in the name of, तो प्रियम्बल जो लिखा गया है वो लिखा गया है पीपल ऑफ इंडिया, यानी हम भारत के लोग, इस नाम से ये लिखा गया है और यहीं से शुरू होता है। Lok Sabha, Rajya Sabha and president are part of, Lok Sabha, Rajya Sabha और प्रेसिडेंट निर्माण करते हैं पार्लियामेंट का, संसद का। Which of the following pattern of representation is not provided for in the Indian Constitution? तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रीजनल जो रिलीजियस कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो नहीं बनाई गई है। हालांकि इसका जो एक्सेप्शन आप बोल सकते हैं, इसका एक्सेप्शन है सिक्किम। सिक्किम में एक सीट जो है वो धर्म के आधार पर, अ, रखी गई है, लेकिन वो एक्सेप्शन है। अदर स्टेट्स में रिलीजियस बेस्ड पे कहीं पे भी कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं बनाई गई है। तो आप विधान परिषद देखते हैं तो विधान परिषद का जो निर्माण किया जाता है उसके अंदर क्या है, टीचर्स भी वोट करते हैं, उनकी अलग से कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाई जाती है, ग्रेजुएट्स भी वोट करते हैं। आपने देखा होगा 112 जो शेयर रहता है विधान परिषद के अंदर वो रहता है टीचर्स का, ग्रेजुएट का, नॉमिनेटेड मेंबर भी रहते हैं। तो रिलीजियस कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात नहीं हुई है। Dash was the speaker of sixteenth Lok Sabha. Sixteenth Lok Sabha के जो स्पीकर थे वो थे Sumitra Mahajan. Which of the following states was not created in the year 2000? तो रिसेंटली पिछले परसों ही मैंने ये वीडियो आपको वन लाइनर लेक्चर अपने ड्रीम प्रोजेक्ट के अंदर दी है। तो छत्तीसगढ़, झारखंड और उत्तराखंड ये तीनों एक साथ बने हैं सन 2000 में। मिजोरम 2000 में नहीं बना, तो बी इसका करेक्ट आंसर होगा। Government of Maharashtra appointed the following committee to study regional imbalance. तो ये जो केलकर कमी-, कमीशन बना था, आ, कमेटी बनी थी, केलकर, विजय केलकर कमेटी, ये रीजनल इम्बैलेंस के लिए बनी थी और इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी है।
Which of the following was the initial ideology of Bharatiya Janata Party? तो भारतीय जनता पार्टी आप देखोगे जितनी भी पार्टीज इंडिया के अंदर निकली है वो कहां से निकली है? वो निकली है कांग्रेस से। ठीक है, सबका बाप कांग्रेस है। कांग्रेस में फूट पड़ी, कांग्रेस में फूट पड़ने के बाद दूसरी पार्टियां निकली। तो जो बीजेपी की इनिशियल आप देखते हैं आइडियोलॉजी है वो है गांधीयन सोशलिज्म। ठीक है, इसके अलावा हिंदू महासभा थी, हिंदू महासभा की आप देखते हैं हिंदुत्व। ठीक है, तो अभी हिंदुत्व की ओर ये बढ़ रहे हैं, तो पहले इनकी थी Gandhian socialism. Civil society group that launched campaign in Delhi in 2011 under the <clears throat> leadership of Anna Hazare in 2011. 2011 के अंदर अन्ना हजारे के नेतृत्व में एक सिविल सोसाइटी ने एक कंपेन लॉन्च किया था जिसे कहा जाता है इंडिया अगेंस्ट करप्शन, और इसके अंदर इन्होंने क्या है लोकपाल के गठन की बात की थी। तो ये है India against corruption civil society. आगे इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया है, उसको भी आप देख लीजिएगा। Decentralization of power to rural and urban local self-government institution is done through the following schedules in Indian Constitution. तो Indian Constitution के आर्टिकल ये जो शेड्यूल 11 और 12 के अंदर बात की गई है पंचायती राज और local self government, urban local self government की। Which of the following is not a breakaway faction of the erstwhile Janata Dal? Janata Dal जब का जब विघटन हुआ उसके बाद कौन-कौन से दल बने हैं और कौन सा नहीं बना है वो आपको बताना है। Janata Dal unite, United, RJD, JDS ये तीनों दल बने हैं, लेकिन बीजेएस इस, इससे नहीं निकला है। तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बीजू जनता दल निकला है लेकिन बीजेएस जनता दल से नहीं निकला है। Political parties were mentioned in the constitution first by amendment, 52nd amendment के द्वारा पॉलिटिकल पार्टीज मेंशन की गई थी पहली बार। इसके अंदर आप देखते हैं जो बावनवां संवैधानिक संशोधन है दल दल बदल विरोधी कानून से ये रिलेटेड है। UPSC does not recruit candidate by the following method. UPSC transfer नहीं करता है, यूपीएससी कभी भी ट्रांसफर नहीं करता है। ट्रांसफर के जो इश्यूज होते हैं वो मंत्रालय के पास होते हैं, ना कि यूपीएससी के पास। तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा। National Human Right Commission NHRC was established in the year of, NHRC की स्थापना अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर की गई है।
The idea of the basic structure of the constitution was discussed in the Kesavananda Bharati case 1973. अभी तक जितने भी क्वेश्चन आपने देख लिए हैं, 20 क्वेश्चन देख लिए हैं, 20 में से 19 क्वेश्चन मेरे वन लाइनर क्वेश्चन के अंदर कवर है। Who among the following argued in favor of and emphasized the need to empty, uh, sorry, employ the concept of ecology? Concept of ecology को किसने लागू करने की बात की थी? तो इकोलॉजी के साथ दो आदमी जुड़े हुए हैं, पहले हैं एफ डब्ल्यू रिक्स और दूसरे हैं जॉन एम गॉस। तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। मैच द फॉलोइंग लिस्ट, आपने यहाँ पे लिस्ट को मैच करना है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, like decision making theory. Decision making theory क्या बात करती है? Involve three stages. Decision making जो की जाती है वो तीन स्टेजेस के अंदर की जाती है, ठीक है। प्रोसेस ऑफ इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस मतलब आप कोई डिसीजन लेते हैं तो आपके पास एक इंटेलिजेंस होता है, आपके पास कोई सूचना तंत्र होता है, सूचना तंत्र के बाद आपके पास एक्टिविटी, आप एक्टिविटी करते हैं और सबसे लास्ट में चॉइस करते हैं, चूज करते हैं और डिसीजन अपना ले लेते हैं। Scientific management theory, scientific management theory बात करती है प्रोडक्टिविटी की, producing organised knowledge about worker and management, ठीक है। ह्यूमन रिलेशन थ्योरी बात करती है पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट की, और रैशनल चॉइस थ्योरी बात करती है questions hegemony of bureaucracy and views human as, view human as intelligent self interested. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है D. Match the list one to list two. यहाँ पे बुक्स, अ, ऑथर दिए हैं और ऑथर की बुक्स दी है, बहुत ही सिंपल है। चेस्टर आई बर्नार्ड ने 1938 में लिखी है द फंक्शन ऑफ एग्जीक्यूटिव, ठीक है। अ, फ्रेड डब्ल्यू रिक्स की बुक है the ecology of public administration, और उसके बाद आप देख रहे हो, अ, ड्वाइट वाल्डो की जो बुक है वो है डेमोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी एंड हाइपोक्रेसी, और पीटर एफ ड्रकर ने बुक लिखी है द फ्रंटियर ऑफ मैनेजमेंट। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। सारी बुक्स मैंने अपने वन लाइनर में डिस्कस की है। Hawthorne experiment enhance the importance of, Hawthorne परीक्षण जो किया गया था वो इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन की इंपॉर्टेंस को चेक करने के लिए किया गया था, अनौपचारिक समूहों के लिए। यहाँ पे असर्शन और रीजन दिए गए हैं।
The system approach is based on the view that organization should be studied as a whole because the behavior of one part has a considerable impact on the other part. यानी सिस्टम अप्रोच क्या कहती है, जब भी हम किसी सिस्टम को पढ़ते हैं, किसी भी सिस्टम को समझते हैं, तो पूरे के पूरे सिस्टम को हमें समझना पड़ेगा, क्योंकि सिस्टम का एक भी पार्ट में अगर गड़बड़ आई तो पूरे सिस्टम में गड़बड़ आ जाती है। ठीक है, तो बिल्कुल सही बात है सिस्टम अप्रोच के बारे में। The system approach ignores the action between a system and its environment. तो ये बिल्कुल गलत है, ऐसी बात सिस्टम अप्रोच नहीं करती है। सिस्टम अप्रोच ने क्या बात की कि हमें एनवायरनमेंट को भी देखना पड़ेगा, सिस्टम के एक्शन के साथ साथ हमें क्या देखना पड़ेगा, एनवायरनमेंट को भी। That's mean ए सही है और आर गलत है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा C. Who among the following viewed all organization as system of cooperation of human activity and proposed the theory of contribution satisfaction equilibrium, equilibrium as the basis of individual contribution to organization? ये क्वेश्चन कई बार वन लाइनर के अंदर कम से कम दो से तीन बार रिपीट हुआ है, तो चेस्टर आई बर्नार्ड इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, contribution satisfaction equilibrium. The origin of public choice approach is generally credited to the work. तो आप देखोगे पब्लिक चॉइस अप्रोच के साथ जुड़े हैं एंथनी डाउन्स, तो कई बार ये रिपीट, रिपीट हुआ है question. Which one of the following essays is regarded as founding essays of public administration? तो फाउंडिंग एसे यहाँ पे देखिए, founding essay of public administration, तो पहला जो एसे लिखा गया था वो वुड्रो विल्सन द्वारा लिखा गया था, उसका नाम था study of the study of administration अठारह सौ सत्तासी में। और ये क्या है, ये है फाउंडिंग एसे, क्योंकि यहीं से शुरुआत होती है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की। Who defined administration as domination or exercise of authority while most other defined it as service और परफॉर्मेंस ऑफ ड्यूटी। तो मुझे जितना लगता है इसका करेक्ट आंसर कार्ल मार्क्स होना चाहिए, लेकिन I am not very much sure about correct answer, तो इसको आप एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लीजिए। यहाँ पे लिस्ट एक को लिस्ट दो से आपने मैच करना है। तो सबसे पहला है एल्टन मेयो। एल्टन मेयो ने नियो क्लासिकल थ्योरी दी है, ठीक है, ह्यूमन रिलेशन के साथ ये जुड़े हैं। उसके बाद एफ डब्ल्यू टेलर ने साइंटिफिक मैनेजमेंट अप्रोच दी है। हेनरी फेयोल को फादर माना जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी का, और हर्बर्ट साइमन ने दी है decision making approach in public administration. तो इसका करेक्ट आंसर है सी।
The National Institution for Transforming India, NITI Aayog. NITI Aayog एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है क्योंकि ये कार्यकारी आदेश के द्वारा बनाई गई है। सेम जैसे कि आपका योजना आयोग था उसी तरीके से नीति आयोग बना है, तो बी करेक्ट आंसर है इसका। Which one of the following indicator is identified by the United Nations as the governance indicator for sustainable development? तो इंडिकेटर क्या है? ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी। इन्होंने क्या है, वाटर फैसिलिटी या फिर प्योर वाटर फैसिलिटी को इसके अंदर रखा है। Judiciary ensures accountability of administration through. अब देखिए जुडिशरी अकाउंटेबिलिटी को, जो अकाउंटेबिलिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है, यानी एडमिनिस्ट्रेशन के उत्तरदायित्व को जुडिशरी कैसे रखती है, ठीक है। Curbing sorry arbitrariness of administration agency, safeguard the right and liberty of citizen, बिल्कुल सही। Declaring ultra vires the act of administration if if they exceed the jurisdiction, बिल्कुल सही है। तो ये भी इसका करेक्ट आंसर होगा, that's mean A B C, A B C, C इसका करेक्ट आंसर है। Which one of the following is not a means of popular control over public administration? अब देखिए जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन होता है, जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव होते हैं, उनके ऊपर कभी भी आप इलेक्शन के द्वारा कंट्रोल नहीं रख सकते हैं, क्योंकि हमारे जो सर्वेंट होते हैं, हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, वो इलेक्टेड नहीं होते हैं, उनका कभी भी इलेक्शन नहीं होता है, तो इलेक्शन के द्वारा उनके ऊपर कंट्रोल नहीं रखा जा सकता है। बाकी आप पब्लिक हियरिंग के द्वारा, पब्लिक ओपिनियन, फाइनेंशियल ऑडिट के द्वारा उनके ऊपर नियंत्रण रखते हैं। Legislative council over Indian public administration is in form of, अब ये थोड़ा सा डाउटफुल है कि लेजिस्लेटिव जो कंट्रोल होते हैं हमारे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, वो एक्सटर्नल कंट्रोल है या डायरेक्ट कंट्रोल है, लेकिन जितना मुझे लगता है इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए एक्सटर्नल कंट्रोल। बाकी आ, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए कि क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। National rural health mission 2005 is mandated mandated to strengthen public health system in the state and union territory by. अब देखिए जो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन है 2005, उसमें क्या बात की गई है। उसमें देखिए एक तो इन्होंने बात की है आर्गुमेंटेशन ऑफ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी जो हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें सुधार करना पहला तो है इसका। दूसरा, increasing human resources, mainstream of AYUSH, providing mobile medical unit. तो इसका ए एंड डी तो है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। इसका मतलब हमें क्या लेना लेना पड़ेगा, ये चारों इसके करेक्ट आंसर हमें लेने पड़ेंगे। हालांकि आयुष अभी लेटेस्ट ये शुरू हुआ है, लेकिन उस तरीके का प्लान पहले से भी था, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा D. The right to free and compulsory education policy 2009 does not provide. अब देखिए 2009 की जो राइट टू एजुकेशन पॉलिसी है वो क्या प्रोवाइड नहीं करता है, ठीक है, does not provide for non justifiable right to all children between the ages of 6 to 14। अब यहां पे क्या दिया है, क्या प्रोवाइड नहीं करता है, the right to free and compulsory education policy of 2009 does not provide for. अब देखिए ये जो 2009 की पॉलिसी है ये फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन की बात करती है, ठीक है, education of equality and equitable quality, तो क्वालिटी एजुकेशन की भी बात हुई है, मेंटेनिंग प्यूपल टीचर रेशो, तो इसकी भी बात हुई है। लेकिन यहाँ पे आप जो एक शब्द देख रहे हो नॉन जस्टिफिएबल, यानी अगर आपको शिक्षा का अधिकार नहीं दिया गया है तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते हैं। पहला ऐसे था, लेकिन जो 2009 का एक्ट आया है उसके द्वारा क्या किया गया है, उसके द्वारा इसको जस्टिफिएबल बनाया गया है, यानी ये हमारा एक मौलिक अधिकार है। अगर 6 से 14 साल के बच्चे को एजुकेशन नहीं दी जाती है तो वो कोर्ट में जा सकता है, यानी ये क्या है, जस्टिफिएबल है, जस्टिसिएबल है। तो यहाँ लिखा है नॉन जस्टिसिएबल, जो कि बिल्कुल गलत है, तो इसका ए करेक्ट आंसर होगा। Credit linked subsidy for economically weakly section on the housing loan is provided under Pradhan Mantri Awas Yojana. Issues and challenges of participatory development paradigm in India, यानी इंडिया के अंदर पार्टिसिपेटरी डेवलपमेंट के लिए कौन-कौन से चैलेंज हैं। पुअर डेवलपमेंट गवर्नेंस, बिल्कुल। Poor involvement of civil society, तो जब सिविल सोसाइटी आपका डेवलपमेंट इश्यूज के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो डेफिनेटली वहां पे क्या है, ये एक चैलेंज के रूप में उभरेगा। इफेक्टिव डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, तो ये यहाँ पे ये एक अच्छा है, ये कोई चैलेंज नहीं है, ठीक है। ए और बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ये चैलेंज है। लेकिन इफेक्टिव डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन से क्या होगा, वो चैलेंज नहीं, वो उसका सॉल्यूशन माना जाएगा। तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
E governance is an instrument of achieving good governance because it improve efficiency and economy, enhance citizen governance, uh, government interface, बिल्कुल, इम्प्रूव डिसीजन मेकिंग, तो डिसीजन मेकिंग को भी इम्प्रूव करेगा क्योंकि हर लोग उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, अपनी राय देंगे। Increasing, increases transparency in government operation, बिल्कुल सही है। तो ए बी सी डी चारों इसके करेक्ट आंसर है, डी करेक्ट आंसर है। The idea of deconstruction is associated with, deconstruction का सिद्धांत पोस्ट मॉडर्निज्म में दिया है जैक्स डेरिडा ने। आपको लिस्ट एक को लिस्ट दो के साथ यहाँ पे मैच करना है। फ्रीडम, फ्रीडम का मतलब होता है property of will. Toleration, toleration का मतलब होता है an essential pre condition for harmony. Toleration का मतलब कि आप टॉलरेट करते हैं, सभी धर्मों के बीच हार्मनी स्थापित की जाएगी, सोशल स्टेबिलिटी स्थापित की जाएगी। पॉजिटिव लिबर्टी, पॉजिटिव लिबर्टी का मतलब है being one's own master. Negative liberty का मतलब होता है मिनिमम, मिनिमल स्टेट, यानी राज्य के कम से कम काम होने चाहिए। तो बी इसका करेक्ट आंसर है। Critical theory proposes to create, critical theory का जो लक्ष्य था वो था काउंटर कल्चर का निर्माण करना। तो ग्रामशी ने क्रिटिकल थ्योरी की नींव रखी और उन्होंने काउंटर कल्चर की बात की, यानी पूंजीवाद का जो, जो संस्कृति है उसके द्वारा वो हेजिमनी स्थापित करती है। इसलिए अगर आपको शोषण को खत्म करना है तो वर्कर यानी शोषण जिनका हो रहा है उन लोगों को भी अपनी एक संस्कृति डेवलप करनी पड़ेगी जो कि होगी काउंटर कल्चर। और इसी की बात आगे चलकर माओ ने की थी कल्चरल रेवोल्यूशन के अंदर। According to Habermas, modern capitalist system have a tendency to develop one of the following. तो हैबरमास का, अ, ने एक बुक भी लिखी है जो है लेजिटिमेशन क्राइसिस। तो लेजिटिमेशन डेफिसिट की बात की है हैबरमास ने। The philosophy of natural rights had depended on ethical theory. तो नेचुरल राइट्स, अ, की जो फिलोसॉफी है वो क्या है, नैतिक सिद्धांत के ऊपर टिकी है, यानी ये हर एक व्यक्ति का नैतिक अधिकार है। ठीक है, जो आपके नेचुरल राइट है वो नैतिक अधिकार है क्योंकि वो आपको जन्म से ही प्राप्त होते हैं और ये अधिकार आपको नैतिक रूप से भगवान द्वारा प्रदान किए जाते हैं। तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा।
A well-known feminist slogan is that the personal is political. The personal is political, ये नारीवाद का जो द्वितीय लहर आई थी, सेकंड वेव फेमिनिज्म, उसके अंदर ये स्लोगन दिया गया था। और पर्सनल इज पॉलिटिकल के अंदर कहा गया था जो पर्सनल स्फेयर होता है, जो घर की चार दीवारी होती है, चार दीवारी के अंदर नारियों का बहुत ज़्यादा शोषण होता है, उनके साथ मारपीट होती है, अत्याचार होते हैं। तो पर्सनल इज पॉलिटिकल इसीलिए दिया गया था जो आपके आ, अंदरूनी क्षेत्र है, जो आपका पारिवारिक क्षेत्र है, उसको भी पॉलिटिकल करना चाहिए, उसको भी सार्वजनिक करना चाहिए, ताकि आंतरिक हिंसा जो नारियों के साथ हो रही है वो खत्म हो पाए। तो साइमन डी बुआ इसके साथ जुड़ी है, इस नारे के साथ। आपको लिस्ट एक को लिस्ट दो से यहाँ पे मैच करना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो एक है, लाइक एक का तीन। इक्वल का मतलब क्या होता है? इक्वल का मतलब होता है रेजिमेंटेशन एंड सोशल इंजीनियरिंग। उसके बाद आप देखते हो ओके, बी का चार, बी का यहां पे चार है। यूनिफॉर्मिटी का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्मिटी का मतलब होता है जिसमें आइडेंटिकल फिजिकल करेक्टरिस्टिक होती है। जैसे यूनिफॉर्म, आपकी स्कूल यूनिफॉर्म होती है, स्कूल यूनिफॉर्म कैसी होती है? एक जैसी होती है ना, जिसमें यूनिफॉर्मिटी होती है। तो यूनिफॉर्मिटी क्या होती है? आइडेंटिकल फिजिकल करेक्टरिस्टिक। तो इसके आधार पे इसका करेक्ट आंसर निकल के आता है A. Foundational equality means, foundation का मतलब होता है मौलिक समानता से क्या अभिप्राय है? मौलिक समानता का मतलब है having same chances to rise and fall in society, यानी समाज के अंदर आप ऊंचे पद पर जाते हो या निचले पद पे जाते हो, उस पद के लिए आपको क्या है, इक्वल चांस दिए जाए, उसे कहा जाता है fundamental equality. Which one of the following political ideologies has longer history? तो मार्क्सिज्म आप देखोगे तो मार्क्सिज्म 19वीं शताब्दी की देन है, 1850 के बाद मार्क्सिज्म एज अ थ्योरी आती है। लिबरलिज्म को देखेंगे तो ये आपका 17वीं शताब्दी में 1632 के बाद लिबरलिज्म, ये जो आप देखते हैं जॉन लॉक का एरा, तो जॉन लॉक के बाद लिबरलिज्म की शुरुआत मानी जाती है। और फेमिनिज्म 20वीं शताब्दी ट्वेंटियथ सेंचुरी की एक विचारधारा है, लेकिन सोशलिज्म बहुत पुरानी विचारधारा है, तो बी इसका करेक्ट आंसर होगा। For which one of the following principle Locke has been criticise for not explaining adequately? तो प्रॉपर्टी का जो सिद्धांत, संपत्ति का जो सिद्धांत यहाँ पे दिया है, संपत्ति का सिद्धांत जो जॉन लॉक ने दिया है, तो संपत्ति को जॉन लॉक ने माना था नेचुरल राइट। तो नेचुरल राइट किस प्रकार मिल गया उनको? जब आप राइट तो स्टेट देता है तो नेचुरल कैसे हो सकता है? बिना स्टेट के आपको संपत्ति का अधिकार कैसे मिल सकता है? इसकी आलोचना आगे चलकर आ, रूसो ने भी की थी, बेंथम ने भी की थी नेचुरल राइट्स की आलोचना। तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। Which one of the following pair is not correctly match, इनमें से कौन सा पेयर करेक्टली मैच नहीं है? तो सो सिंपल, इसको मैंने कई बार वन लाइनर में डिस्कस भी किया है। माइकल फूको, माइकल जो फूको है वो पोस्ट मॉडर्निस्ट थिंकर है और इन्होंने पावर एज नॉलेज की बात की है। इन्होंने क्या है, नॉलेज को ही शक्ति माना है, ज्ञान को शक्ति के रूप में देखा है, ना कि कैपिलरी को। ठीक है, तो ए इसका करेक्ट आंसर ही, ये करेक्टली मैच नहीं है। Give the correct answer using the codes below. तो यहाँ पे कोड आपको दिए हैं और आपने सही आंसर चुनना है। Plato's book Republic deal with idealism, बिल्कुल सही बात है, इनकी जो रिपब्लिक बुक है वो आदर्शवाद है, इसमें इन्होंने आदर्श राजा की कल्पना की, तो ये आदर्शवाद से प्रेरित है। Plato's book law deal with realism, बिल्कुल सही बात है, जब इनको ये महसूस हुआ कि हम आदर्श राजा नहीं बना सकते हैं तो इन्होंने क्या है द लॉज बुक लिखी और इन्होंने रियलिस्टिक अपने व्यू दिए कि ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए हमें स्टेट को रन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें लॉज बनाने पड़ेंगे। ठीक है, तो ये रियलिज्म का उदाहरण है, तो यही इसका करेक्ट आंसर है ए एंड बी। उसके बाद ये बिल्कुल ऑपोजिट है सी एंड डी। ठीक है, which of the following pair is not correct? J S Mill modern liberalism, बिल्कुल सकारात्मक उदारवाद की इन्होंने बात की है। जॉन रॉल्स ने थ्योरी ऑफ जस्टिस की बात की है। माओ जेडोंग ने सोशलिस्टिक और क्लास वॉर की बात की है। लेकिन एरिस्टोटल कहाँ से नियो लिबरलिज्म में आ गया? नियो लिबरलिज्म की शुरुआत तो 1950 के बाद होती है। ठीक है, which of the following pair is not correct, इनमें से कौन सा पेयर करेक्ट नहीं है? हीगल ने आइडियल, आइडिया ऑफ स्पिरिट यानी महान आत्मा, महात्मा, ईश्वर की बात की है। प्लेटो आइडिया, आइडियाज ऑफ फॉर्म, यानी इन्होंने क्या है कि आइडिया की उत्पत्ति कैसे होती है, आपके ज्ञान की उत्पत्ति कैसे होती है, उसमें इन्होंने गुफा और परछाई का उदाहरण दिया था। ठीक है, और इसी को आगे चलकर डेवलप किया था एरिस्टोटल ने। ठीक है, मैकियावेली मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म बिल्कुल सही है, लेकिन माओ ने रियल विल की बात नहीं की है, रियल विल और एक्चुअल विल के साथ जुड़े हैं Rousseau. Rawls principle of distributive justice is based on the notion of difference principle. तो रॉल्स का जो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस है वो डिफरेंस प्रिंसिपल के ऊपर आधारित है।
The idea of social contract has been recently revived under a new form. तो जॉन रॉल्स ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो थ्योरी है उसको रिवाइव किया है और अज्ञानता का पर्दा यानी वेल्स ऑफ इग्नोरेंस का जो इन्होंने सिद्धांत दिया है उसके पीछे इन्होंने बोला कि एक ऐसा प्रकार का समाज, <clears throat> एक ऐसी स्थिति में समाज पहुंच, पहुंच जाएगा कि एक पर्दा है, पर्दे के पीछे लोग एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जिसके अंदर वो क्या करते हैं, एक ऐसे समाज का निर्माण करना चाहते हैं जिसके बारे में किसी को पता नहीं है कि इसमें किस, किसका लाभ होगा, किसकी हानि होगी। तो यहाँ पे इन्होंने एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो idea of social contract revive किया है जॉन रॉल्स ने। Who among the following favoured qualification as the basic of right to vote? तो क्वालिफिकेशन की बात करते हैं जे एस मिल। जे एस मिल ने कहा जो पढ़े लिखे हैं उनको ज़्यादा वोट देने का अधिकार होगा, जो कम पढ़े लिखे हैं उनको कम वोट, और जो अनपढ़ है उनको वोट देने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इस तरीके से प्लूरल वोटिंग की बात की थी जे एस मिल ने on the basis of qualification. The theory of social contract primarily seek to explore historical origin of state. तो थ्योरी ऑफ सोशल कॉन्ट्रैक्ट क्या है, ये एक्सप्लोर करता है historical original origin of state, to explore the basis of political obligation, to justify the status quo, to bring out a radical transformation of society. तो इसका ए ही करेक्ट आंसर होगा कि जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरीज है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरीज है वो हॉब्स की हो, लॉक की हो या रूसो की है हो, तीनों ने बेसिकली क्या है, राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई उसी के ऊपर इन्होंने काम किया है। Who said the minimal state is the most extensive state that can be justified? Any state more extensive violate people right? तो बिल्कुल सही रॉबर्ट नोजिक। रॉबर्ट नोजिक ने बात की है मिनिमल स्टेट की। The idea of social contract has been recently revived under a new forum. तो ये क्वेश्चन दो बार यहाँ पे देखिए, आपका एक सेम क्वेश्चन दो बार यहाँ पे आया है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट को किसने रिवाइव किया है? Find the incorrect statement. Incorrect statement को आपने बोलना है। बिल्कुल सही बात है, अरविंदो घोष एक रिवोल्यूशनरी लीडर थे जो कि उन्नीस सौ नौ, आ, उन्नीस सौ नौ तक ये क्रांतिकारी, आ, क्रांतिकारियों का समर्थन करते रहे। Mahatma Gandhi Satyagraha was meant also for heart transformation of opponent, यानी महात्मा गांधी का जो सत्याग्रह है उसमें दूसरों के हृदय परिवर्तन यानी अपने शत्रुओं के हृदय परिवर्तन की भी बात की गई है। Periyar promoted rationalism, self respect and women rights, बिल्कुल सही बात है। V D Savarkar was the champion of composite nationalism, बिल्कुल गलत है।
कंपोजिट नेशनलिज्म की बात करते हैं महात्मा गांधी। कंपोजिट नेशनलिज्म का मतलब होता है जिसमें हिंदू और मुस्लिम जितनी भी कम्युनिटी हमारी है, सिख ईसाई है, वो हारमोनी के साथ रहेंगे, सद्भाव के साथ रहेंगे। लेकिन वी डी सावरकर बात करते हैं किसकी? हिंदुत्व की। तो डी इसका करेक्ट आंसर है, ये बिल्कुल गलत है। Who believed that the aggregate of the four body, mind, heart and soul is the individual? ये क्वेश्चन पिछले कल ही मैंने लेक्चर 17 आप देख लीजिए, लेक्चर 17 के अंदर मैंने ये क्वेश्चन डिस्कस किया है। दीनदयाल उपाध्याय ने कहा था जो मनुष्य है वो चार चीजों से बनता है, body, mind, heart and soul के द्वारा। According to Deendayal Upadhyay which are four element of nation? तो नेशन के जो चार एलिमेंट है, people who treat their country as mother, common history होनी चाहिए, कॉमन लैंग्वेज होनी चाहिए और कॉमन धर्म होना चाहिए दीनदयाल उपाध्याय के अनुसार। Which of match the following pair, यहाँ पे दो uh, जो पेयर दिए गए हैं, यहाँ से देखिए आपको पिछला क्वेश्चन भी क्लियर हो जाएगा। महात्मा गांधी, महात्मा गांधी ने बात की है कंपोजिट नेशनलिज्म की, ठीक है। M N Roy, M N Roy ने बात की है रेडिकल ह्यूमनिज्म की। V D Savarkar, V D Savarkar ने बात की है आ, हिंदुत्व की और दीनदयाल उपाध्याय ने बात की है इंटीग्रल ह्यूमनिज्म यानी एकात्म मानववाद की। तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। Who wrote the book the high caste Hindu women? तो ये क्वेश्चन भी पिछले कल ही मैंने वन लाइनर में डिस्कस किया था, Pandita Ramabai. Why did Pandita Ramabai founded Arya Mahila Samaj? तो ये भी पिछले कल क्वेश्चन डिस्कस किया था। आर्य महिला समाज की स्थापना क्यों की गई थी? विमेंस की एजुकेशन को प्रमोट करना और जो कम एज में विमेंस की मैरिज की जाती थी, चाइल्ड मैरिज जो की जाती थी, उस समस्या को रोकने के लिए इन्होंने आ, महिला आर्य समाज की स्थापना की थी। तो आर्य समाज की स्थापना बेसिकली दयानंद सरस्वती ने की थी और महिला आर्य समाज की स्थापना पंडिता रमाबाई ने। Aurobindo's ideas of revolution were based on certain philosophy and spiritual foundation such as, जो अरबिंदो घोष की फिलोसफी है रिवोल्यूशन की, पहली तो है सच्चिदानंद। सच्चिदानंद को मानते थे सुप्रीम रियलिटी यानी भगवान, ठीक है, सच्चिदानंद उन्होंने माना है भगवान को। दूसरा सुपर माइंड और ट्रुथ कॉन्शियसनेस। तीसरी इन्होंने बात की है evolution as means of liberating consciousness. तो तीनों की इन्होंने बात की है रिवोल्यूशन के, के, के लिए। तो ए बी सी यानी डी इसका करेक्ट आंसर है।
Muhammad Iqbal's ideas can be summarised as, Mohammad Iqbal के आइडियाज़ को समराइज किया जा सकता है। मोहम्मद इकबाल की वीडियो मैंने अपलोड की थी, उसके अंदर ये कंप्लीट है। सबसे पहले इन्होंने बात की quest for idealised theocratic but modern state, यानी इन्होंने क्या किया, इन्होंने थियोक्रेटिक स्टेट की बात की, मुस्लिम राज्य की बात की। अब थियोक्रेटिक क्या होता है, धार्मिक राज्य, धार्मिक राज्य की बात की, लेकिन उसके अंदर इन्होंने मॉडर्न प्रिंसिपल को अपनाने की बात की। और दूसरी इन्होंने बात की believed in God suzerainty as the provider, the benefactor, uh, benefactor, the जज, the guide and the beautiful. तो ए एंड डी इसका करेक्ट आंसर है D. Who among the following was an early central figure in Vedantic nationalist conceptualization against British rule? तो वेदांतिक, अ, कॉन्सेप्चुअलाइजेशन से जितना मुझे लगता है बंकिम चंद्रा है, क्योंकि विवेकानंद ने कभी भी डायरेक्टली बात नहीं की है अंग्रेजों के खिलाफ। Which one of the following option was not a part of M N Roy's four classes framework in Indian context, uh, context? तो फोर क्लासेस में इन्होंने बुर्जुआज की बात की है, बुर्जुआज इन्होंने माना था कांग्रेस पार्टी को, प्रोलिटेरिएट जिनका शोषण हो रहा है, ठीक है, और पी-, पीजेंट्री को भी इन्होंने माना था, लेकिन इंटेलेक्चुअल की इन्होंने बात नहीं की है एज अ, आ, क्लास की। मैच द पेयर, यहाँ पे पेयर आपने मैच करना है कि पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है, एनजीओ कौन सी है, ठीक है। तो पॉलिटिकल पार्टी है आपकी Trinamool Congress. Civil society campaign Anna Hazare ने शुरू की थी, एजिटेशन फॉर लोकपाल जिसे नाम दिया गया था इंडिया अगेंस्ट करप्शन, ठीक है, तो ये सिविल सोसाइटी है। एनजीओ, एनजीओ, एनजीओ है सेव द स्माइल फाउंडेशन जो कि चिल्ड्रंस के लिए बनाई गई है, अनाथ चिल्ड्रंस और उनके ऊपर जो अत्याचार होते हैं। इंटरेस्ट ग्रुप है ऑल इंडिया किसान सभा, तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। Choose the incorrect statement, incorrect statement आपको बतानी है। Nationalism was the ideological impetus that over the century transformed Europe, तो ये तो सही है। Nationalism paved the way to foreign domination, nationalism ने क्या सच में फॉरेन, अ, डोमिनेशन को स्थापित किया है? क्या इंडिया का नेशनलिज्म के कारण ही अंग्रेज भारत के ऊपर आए हैं? क्या नहीं, आप बोलोगे नहीं कि इंडिया का अगर नेशनलिज्म स्ट्रोंग होता तो कभी भी हमारे ऊपर फॉरेन डोमिनेशन स्थापित नहीं होता, ठीक है, तो ये यहाँ पे बिल्कुल गलत है। Who is the author of the book Imagined Community? तो Imagined Community Benedict Anderson, direct question बिल्कुल। Mozambique was the colony of Portugal, Portugal की कॉलोनी थी मोजाम्बिक।
In which of the following state constitutionalism is absent? तो सूडान जो है आपका साउथ सूडान, वहां पे तानाशाही का शासन है और अक्सर आपने न्यूज़ में देखा होगा सूडान, तो सूडान के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म नहीं है। हालांकि दिसंबर 2019 में वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की बात चली थी। Which among the following is not the feature of constitutionalism? Constitutionalism का फीचर कौन सा नहीं है? देखिए कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के अंदर आपका रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होता है, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल होता है, प्रोटेक्शन ऑफ सिटीजन राइट्स उसके द्वारा होते हैं, लेकिन अनलिमिटेड रूल नहीं होता है। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का ही मतलब होता है लिमिटेड रूल, लिमिटेड रूल होता है कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का, ना कि अनलिमिटेड। तो बी इसका करेक्ट आंसर है। Who is associated with the sentence the will of the people is the product and not the motive power of political process? तो ये क्वेश्चन मुझे बहुत ही डाउटफुल लग रहा है इन दोनों में, दोनों में क्या इन चारों में मुझे डाउटफुल लग रहा है, तो इसके बारे में मैं बिल्कुल भी श्योर नहीं हूँ। Who put forth the concept of circulation of elite, यानी अभिजनों का संचरण सिद्धांत किसने दिया? तो विल्फ्रेड पेरेटो ने अभिजन के संचरण का सिद्धांत यानी सर्कुलेशन ऑफ एलीट दिया है। Which among the following is not the feature of majoritarianism? Majoritarianism का फीचर कौन सा नहीं है? It is inclusive political system. जो मेजोरिटेरियन सिस्टम होता है वो इंक्लूसिव नहीं होता है। इंक्लूसिव का मतलब होता है कि हर समुदाय को प्राथमिकता देना। जैसे मेजोरिटेरियन, अ, स्टेट की हम इंडिया के अंदर बात करें तो इंडिया के अंदर अगर हिंदुत्व, अ, आता है, हिंदुत्व की सरकार आती है, तो वो कभी भी इंक्लूसिवनेस को नहीं लेगी। मुस्लिमों को, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ अभी जो प्रेजेंट में हमारी गवर्नमेंट है, अगर कट्टर हिंदूवादी या कट्टर मुस्लिम, अ, देश, अ, मतलब, अ, मुस्लिम सरकार आ जाती है तो वो कभी भी इंक्लूसिवनेस को नहीं लेगी। तो उसी को तो मेजोरिटेरियन की तानाशाही कहा जाता है। तो डी इसका करेक्ट आंसर है, ये इंक्लूड इसको। अ, which among the following is not the feature of majoritarian system? Which is not a device of a direct democracy? Direct democracy के अंदर रेफरेंडम होते हैं, रिकॉल होते हैं, इनिशिएटिव होते हैं, लेकिन इलेक्शन ये बिल्कुल भी डायरेक्ट डेमोक्रेसी का उदाहरण नहीं है, क्योंकि इलेक्शन तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी में भी हो गए, इनडायरेक्ट में भी हो गए, ये तो सभी का है, डायरेक्ट का भी इनडायरेक्ट का भी, ठीक है, तो ये इसका नहीं है election.
Which of the following reason can drive people to seek asylum in another country, यानी शरणार्थियों की जो समस्या आती है किन कारणों की वजह से लोग दूसरे देशों में शरण लेते हैं। तो पहला तो होता है पॉलिटिकल अनरेस्ट, यानी वहां पे क्या है, राजकीय अव्यवस्था फैल जाती है, ठीक है, और अपने जो विरोधी होते हैं, अपने जो ओपोनेंट होते हैं, उनको मरवाने की कोशिश की जाती है, इसलिए लोग असाइलम लेते हैं। लाइक आप दलाई लामा का उदाहरण देख लेते हैं। और दूसरा है जेनोसाइड, जहां पे मास, आ, आ, नरसंहार किया जाता है। तो आपने देखा होगा जब जर्मनी के अंदर हिटलर ने जेनोसाइड किया था, नरसंहार किया था, तो आपने देखा था कि कैसे यहूदी शरणार्थी के रूप में चले जाते थे यूएसए में। तो ए एंड सी यानी डी इसका करेक्ट आंसर है। Holding the increase in global average temperature to well below 2 degree Celsius above pre industrial era. तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है पिछले कल ही मैंने आपको, आपके साथ डिस्कस किया था। तो ये पेरिस एग्रीमेंट बहुत ही सिंपल, और इस तरीके के बहुत से क्वेश्चन मैंने अपने वन लाइनर में डिस्कस किए हैं। Which of the following pairs is correctly matched, कौन सा करेक्टली मैच यहाँ पे किया गया है? रियलिज्म, रियलिज्म के साथ पीटर कर्टजेस्टाइन नहीं जुड़े हैं, तो ये नहीं है मैच्ड। इंटरडिपेंडेंस लिबरलिज्म की बात जॉन मर्स-, मर्शाइमर ने नहीं की है, तो ये भी गलत है, क्योंकि जॉन मर्शाइमर जब मैंने आपको पढ़ाया था तो जॉन मर्शाइमर बात करते हैं स्ट्रक्चरल रियलिज्म की, तो ये भी गलत है। वर्ल्ड, अ, उसके बाद है सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म, तो ये भी नो-, अलेक्जेंडर नहीं है, ये अलेक्जेंडर वेंड्ट है, रॉबर्ट अलेक्जेंडर नहीं, अलेक्जेंडर वेंड इसके साथ जुड़े हैं, तो ये भी गलत है। और चौथा आपका है वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी, जिसके साथ जुड़े हैं डेफिनेटली इमैनुअल वॉलस्टीन, तो डी यानी फोर्थ बिल्कुल सही मैच्ड है। Richard Snyder is associated with decision making approach in international politics. अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में रिचर्ड स्नाइडर जाने जाते हैं डिसीजन मेकिंग अप्रोच के लिए। Who is the author of the book Diplomacy of Detente? इस बुक का पूरा नाम है Diplomacy of Detente and Kissinger era, sorry a Kissinger era. तो किसिंजर एरा की बात की गई है, ये बुक लिखी है कोराल बेल ने, कोराल बेल की ये बुक है। The SALT one treaty was signed, तो साल्ट वन ट्रीटी 1972 में हुई है, ये भी मैंने आपके सामने डिस्कस किया था। साल्ट टू जो ट्रीटी थी वो 1972 से लेके उन्नीस सौ उनासी तक चलती है। साल्ट वन ट्रीटी पास हो गई थी, ये सफल हुई थी, लेकिन ये साल्ट टू थी वो फेल हो गई थी क्योंकि यूएस ने उसको रेटिफाई नहीं किया था। तो ये ट्रीटी थी यूएस एंड सोवियत यूनियन के बीच।
When did UN General Assembly adopt the Uniting for Peace, यानी शांति के लिए एकता प्रस्ताव ये कोरियन वॉर के टाइम लाया गया था। तो ये भी क्वेश्चन वन लाइनर में पिछले, आ, दो, आ, सिक्सटीन्थ लेक्चर के अंदर डिस-, डिस्कस किया था मैंने। Which of the following group does not have a free trade agreement among member? तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हमारा ब्राजील, साउथ अफ्रीका, आ, इंडिया के बीच नहीं हुआ है। Who had first propose the atom for peace? Atom for peace ये ड्वाइट आइजनहावर ने प्रतिपादित किया था 1953 में। और एटम फॉर पीस का लक्ष्य क्या था? परमाणु छतरी प्र-, प्रदान करने से रिलेटेड, यानी भविष्य में क्या है, परमाणु युद्धों का खतरा ना बढ़े, इसलिए इन्होंने एटम फॉर पीस का सिद्धांत दिया, ठीक है। Which of the following is the main objective of threshold test ban treaty? तो ये है आपकी टीटीबीटी। टीटीबीटी का जो लक्ष्य था, टीटीबीटी बेसिकली 1974 में ये साइन, साइन हुई है, 1974 में, 1974 से 76 के बीच, ठीक है। बेसिकली 1974 में इंट्रोड्यूस की गई थी, 1974 में, और 76 में ये पास हुई। इसका जो लक्ष्य था, टीटीबीटी का जो लक्ष्य था, इसका था ban on underground nuclear test having a yield of more than 150 kilometre, यानी अंडरग्राउंड जितने भी एक्सपेरिमेंट होते हैं, न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट होते हैं, जिनका तीन, डेढ़ सौ किलोमीटर तक प्रभाव पड़ता है, उसको बिल्कुल बैन करने की इन्होंने बात की थी। असर्शन और reason, India is a emerging power, बिल्कुल सही बात है, इंडिया एक इमर्जिंग पावर है। India's economy has grown consistently in the twenty first century and its influence in the Indo Pacific region as well as broader international affair expanded. तो बिल्कुल सही बात है, India is a emerging power. और एमर्जिंग पावर क्यों है? क्योंकि इसकी economy day by day growth कर रही है। दैट्स मीन ए और बी दोनों सही है और सही एक्सप्लेनेशन भी इसकी है। क्वेश्चन नंबर 92 बिल्कुल मुझे रॉन्ग लग रहा है, क्यों? अब देखिए, it seeks to increase maritime cooperation among narrative of the Indian Ocean region, बिल्कुल सही बात है, इंडियन ओशन रीजन के बीच मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए ये बनाया गया था। It has working group on humanitarian assistant and disaster relief, बिल्कुल डिजास्टर रिलीफ के लिए भी ये काम करता है। आपने देखा होगा कोरोना जो, अ, महामारी आई थी, तो कोरोना काल के अंदर इसके द्वारा, इसके द्वारा क्या है, आई ओ एन एस के द्वारा रिलीफ देने के लिए, दवा-, दवाइयाँ भेजने के लिए इंडिया ने इनिशिएटिव इसमें लिया था।
There are 35 member. Actually जो, अ, IONS है इसके टोटल 24 मेंबर्स हैं और बाकी के जो है इसके वो है observer state. US, Russia and China are the members of IONS। तो ये बिल्कुल गलत है। आप देखोगे चाइना इसका मेंबर नहीं है IONS का, चाइना इसकी एक ऑब्जर्विंग, ऑब्जर्वर स्टेट है, इसका वो मेंबर नहीं है लेकिन बाहर से ऑब्जर्व करता है, और यूएस तो इसमें है ही नहीं। तो that's mean ये भी गलत है और ये भी गलत है। तो कौन सा आप लेंगे वो आप पे डिपेंड करता है। तो ये क्वेश्चन ही गलत है। Question, uh, number 93, which of the following statement is not true. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है? India has been attending Shanghai Cooperation Organisation summit since 2005, बिल्कुल सही बात है। ऑब्जर्वर के रूप में इंडिया 2005 से एससीओ के साथ जुड़ा है। India and Pakistan started process for full membership 2015, बिल्कुल सही बात है, 2015 से फुल मेंबरशिप की बात की गई थी। Pakistan was given full membership in 2070, बिल्कुल सही है, पाकिस्तान के साथ इंडिया को भी 2017 में दी गई थी। India was denied the membership of SCO, अगर इंडिया ने एससीओ की मेंबरशिप को, आ, डिक्लाइन किया होता तो आज इंडिया इसका मेंबर नहीं होता। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। Of which organisation give below, uh, sorry, of which organisations given below is India a member, यानी इनमें से किसमें इंडिया मेंबर है? तो इंडिया मेंबर है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ पे देखो तीन क्वेश्चन आ गए एससीओ से एक साथ। Which of the following statement is not true, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है? The term BRICS was coined by Goldschatz report, बिल्कुल सही बात है, 2001 में जो गोल्ड साच रिपोर्ट आई थी उसमें कॉइन किया गया था ब्रिक्स शब्द। Foreign minister of these four countries met the first time as a group at merging of US General Assembly in September 2006, बिल्कुल सही है। BRICS country having held annual summit since 2011, जो कि बिल्कुल गलत है। ब्रिक्स की समिट 2009 से शुरू होती है, ना कि 2011 से, तो सी इसका करेक्ट आंसर है। साउथ अफ्रीका बिल्कुल सही बात है, 2010 में जुड़ा था सबसे लास्ट में। Arrange these countries in the descending order of the volume, uh, sorry, volume of their trade with India. तो सबसे ज़्यादा जो, अ, व्यापार इंडिया का, अ, होता है अभी फ़िलहाल यूएस के साथ होता है, जितना मुझे लगता है। सी इसका करेक्ट आंसर नहीं है। अ, लेकिन अगर मोनोपोली के हिसाब से देखा जाए, मोनोपोली के हिसाब से चाइना, क्योंकि चाइना का व्यापार इंडिया के साथ बहुत ज़्यादा होता है, हालांकि अभी कुछ चीज़ों के ऊपर बैन किया गया है लेकिन वो डायरेक्ट व्यापार के ऊपर बैन नहीं है, तो चाइना सबसे ज़्यादा आएगा, चाइना सबसे ज़्यादा व्यापार करता है, उसके बाद आपका यूएस करता है, यूएस के बाद आपका आता है रशिया और रशिया के बाद आता है जापान। तो बी सी इसका करेक्ट आंसर होगा। Kaladan multi modal transport project is a part of India Look East policy, which country is India's partner in this project? तो इंडिया का पार्टनर म्यांमार है कालादान प्रोजेक्ट के अंदर। Trilateral highway project is a part of India's Look East policy, which two countries are India's partner in this project? तो ये यूपीएससी में क्वेश्चन आया था, वहां से डायरेक्टली उठाया गया है। तो ट्राइलेटरल जो हाईवे प्रोजेक्ट है ये म्यांमार, थाईलैंड और इंडिया को, इंडिया के बीच है, ठीक है। Which of the following is not true about Sagar initiative of India? Sagar की जो फुल फॉर्म है वो है security and growth for all in the region, बिल्कुल सही है। तो इसका, इसमें जो ट्रू नहीं है वो है it is a clear high level articulation of India's vision the Indian Ocean. तो ये बिल्कुल भी हाई लेवल आर्टिकुलेशन नहीं है, ये एक क्लियर विजन नहीं है। अभी तक कोई भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट इंडियन गवर्नमेंट की ओर से नहीं आया है सागर प्रोजेक्ट को लेकर कि उसका उसमें क्या रोल रहने वाला है। तो बी इसका करेक्ट आंसर है। Which of the following is not a feature of India's nuclear program? India का न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसका कौन सा विशेषता, कौन सी विशेषता नहीं है? हम्म, तो refusal to sign partial test ban treaty ये इंडिया के न्यूक्लियर प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है, क्योंकि इंडिया ने क्या है partial test ban treaty PTBT पर हस्ताक्षर किए हैं, उसको साइन किया है, ना कि रिफ्यूज किया है। तो सी यहाँ पे बिल्कुल गलत है। तो ये था MAHARASHTRA SET का Question Paper. जिन लोगों ने मेरा कोर्स लिया है उन लोगों को वन लाइनर क्वेश्चन के 50 लेक्चर सीरीज की अहमियत पता लग गई होगी, और जो लोग लेना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं। और याद रहे अभी 1 जनवरी यानी कि 31 दिसंबर की नाइट 12 बजे तक ये ऑफर वैलिड रहेगा, उसके बाद सारा डिस्काउंट हट-, हटा दिया जाएगा। So thank you, thanks for watching.